ये पूछ रहा था आपसे कि blogging के अलावा आपने 2021 से अभी तक और क्या कुछ सीखा है, करने की कोशिश की है?
अ, मैंने बहुत सारी चीज़ें मतलब अ, डिजिटली तो नहीं की लेकिन ऑफ़लाइन में भी मैंने बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर की हैं। तो मैंने नेटवर्क मार्केटिंग भी ट्राई किया था। अ, वो स्टार्टिंग में जो कुछ बताते हैं वो थोड़ा अलग तरीके से बताते हैं। फिर बाद में एंट्री लेने के बाद में मुझे पता चला कि ये कुछ और ही है। तो मैंने उसे ट्राई किया, मेरे से नहीं हो रहा था लेकिन मैंने फिर भी ट्राई किया। लेकिन वो बाद में जाकर चीज़ें मुझे हर्ट कर रही थी तो मैंने उनको बोल दिया मेरे से नहीं होगा।
नेटवर्क मार्केटिंग बेसिकली जो एमएलएम होता है, है ना, कि आप ये अपने नीचे दो बनाओ, तीन बनाओ, ठीक है, वो एक चीज़ होगी।
हाँ, वही। यस, यस, वही।
उसके अलावा क्या आपने social media पर खुद को ग्रो करने का ट्राई किया, Instagram, यूट्यूब, फेसबुक, इन चीज़ों के बारे में कुछ आ, सोचा या करने की कोशिश की?
हाँ। अ, अभी जैसे इन्फ्लुएंसर को देखा था तो अ, मतलब उतना तो मुझे पता नहीं था उस टाइम पर, लेकिन हाँ, मैंने अ, खुद के अ, पिक्स वगैरह मैं अ, मतलब मुझे अच्छा लगता है कि मैं अ, अपने खुद से अपने ड्रेस बनाऊँ, तो वो चीज़ें मैंने कर करी थी और खुद के ड्रेस बनाने के बाद में उसकी फ़ोटो लेकर social media पर अपलोड की थी।
ये आपने कितने टाइम किया?
अ, ये मैंने थोड़े ही टाइम किया, कुछ 4-5 महीने किया होगा।
कंसिस्टेंटली किया था हर एक दिन या फिर गैप लेके किया था?
नहीं, नहीं अ, गैप ले लेके मतलब जो मुझे बनाने के लिए टाइम लगता था, वो भी टाइम लगता था ना फिर और पूरा कंप्लीट होने में टाइम लगता था।
खुद से बनाते थे ग्राफिक्स वगैरह सारे खुद से बनाते थे?
अ, ग्राफ़िक्स नहीं, मेरी खुद की फ़ोटो मतलब जो क्लोथ्स मतलब अ, ओल्ड साड़ीज़ वगैरह होती है, वो उनसे बना हाँ।
ओके ओके, तो आप वो खुद पहनकर उसको शोकेस करते थे जैसे मॉडल्स वगैरह करती हैं।
यस, यस, उसी तरीके से।
ओके ओके, तो मैं अभी जितना समझ पाया हूँ, आपने जैसे शुरू से बताया है, आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से हो, ठीक है, और 2021 में आपने डिजिटल मार्केटिंग का अपना किसी का कोर्स परचेज़ किया था, वहाँ से आपको blogging वगैरह का पता चला और वो सक्सेसफुल हो नहीं पाया।
यस। Yes.
तीन ब्लॉग आपके फेल हुए। ब्लॉग फेल होने के बाद आपने और भी चीज़ें इसमें सीखते गए, कंटेंट राइटिंग के बारे में थोड़ा बहुत सीखा, बेसिक ब्लॉग सेटअप करना सीखा, और इसके अलावा आप नेटवर्क मार्केटिंग में आपने ट्राई किया और दूसरी चीज़ों में ट्राई किया, बट कहीं पर भी आपको अभी वो ग्रोथ और वो सक्सेस नहीं मिल पाई जो आप देखते हो यूट्यूब पे।
राइट.
तो आपने स्टार्टिंग में किसी का डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स लिया है ना, और उसके बाद कोई आप कह रहे थे कोई पर्सन आपको मिला जिसने कहा था गाइड वगैरह करेगा, बट उसमें कोई ट्रस्ट इश्यूज वगैरह आए और वो भी आपका फेल हो गया, और जो आपने एफर्ट्स वगैरह डाले वो भी फेल हो गए।
Yes. Yes.
तो क्या उसके बाद आपने आ, किसी का कोर्स डाउनलोड किया, किसी का कोर्स परचेज किया, या कभी कोई आपको मेंटरशिप वगैरह के लिए कहीं कोई चीज़ दिखी या फिर आपने ट्राई की?
अ, नहीं, उसके बाद में मैंने मतलब नहीं ट्राई किया क्योंकि अ, रिकॉर्डेड क्लास का भी कोई फ़ायदा नहीं होता था, मु मुझे ऐसा पर्टिकुलर लगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैंने वो चीज़ नहीं ट्राई की। अ, खुद से एक्सप्लोर किया, कुछ यूट्यूब की हेल्प ली, कुछ अ, मतलब गूगल पर सर्च करके ऐसे ही मैंने मतलब सारी चीज़ें एक्सप्लोर करी और यूट्यूब और वो मतलब सारी चीज़ें तो मिल जाती है एक इंटरनेट पर, लेकिन उसमें भी ये दिक्कत होती है कि मतलब अ, जो एक उम, एक
जब वैसे ही जो उसमें बताते हैं ट्यूटोरियल वगैरह में सेम टू सेम करने बैठते हैं तो वो हो नहीं पाता, उसमें कुछ ना कुछ गलती मिलती है।
कौन हाँ, हो तो जाता है, कई बार हो भी जाता है, लेकिन वो क्यों हुआ है, किस वजह से हुआ है, वो सारी इश्यू नहीं पता चलते और ये एक वन साइड ही लगता है वो।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
मतलब उसकी सेकंड साइड हमें पता ही नहीं चलती कि मतलब इसके अलावा भी कर सकते हैं कुछ और भी एक्सप्लोर, ये चीज़ें नहीं पता चलती।
इसीलिए हाँ जी। मैं आपको एक ब्रीफ इंट्रो दूँगा अभी कि आपका खुद से अगर आप करोगे तो रोड मैप क्या रहने वाला है, अगर आप मेरे साथ करोगे तो रोड मैप आपका क्या रहने वाला है, ताकि आपका सोल्यूशन आपको मिल जाए, है ना। अब चाहे आपको मेरे साथ करना हो तो भी आप कर सकते हो, आपको खुद से करना हो तो भी आप कर सकते हो।
Yes.
मैं आपको रोड मैप कंप्लीट बता देता हूँ। सबसे पहले आपको मल्टीपल चीज़ों को छोड़ के एक चीज़ पे फोकस करना पड़ेगा। आपको ये देखना पड़ेगा कि आपको वेबसाइट पे काम करना है, blogging करनी है, यूट्यूब करना है, इंस्टाग्राम करना है, फेसबुक करना है, क्या करना है।
Okay.
बहुत सारे मीडियम्स होते हैं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स होते हैं जिनको यूज़ करके आज के टाइम पे आसानी से पैसे कमाए जा सकते हैं, ठीक है। और ये जेन्युइन है, कोई वो नहीं है कि फेक है। लेकिन इसका ट्रिक क्या है? ट्रिक ये है कि आपको किसी एक प्लेटफॉर्म को पहले ग्रो करना है, सब पे एक साथ नहीं जाना। सब पे एक साथ जाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे और कोई भी ग्रो नहीं कर पाओगे। समझ पा रहे हो? अब जैसे फॉर एग्जांपल आपने वेबसाइट अपनी अगर ग्रो करनी है, तो अगर वेबसाइट ग्रो करनी है तो आज के टाइम पे आपको जो वेबसाइट है वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक से आराम से छः महीने, एक साल, दो साल लग जाएँगे ओरिजिनल कंटेंट के साथ, ठीक है।
Okay.
और अगर हम अनएथिकली चलें तो उसमें पैसा जाता है, ट्रैफिक खरीदो, ये करो, वो करो, सौ चीजें होती हैं, उसमें आप उतने आ, सही तरीके से नहीं कर पाते, क्योंकि उसमें टेंशन भी रहती है कि हमने दस हज़ार लगा दिए, बीस हज़ार लगा दिए, अब कितना रिटर्न मिलेगा, क्या होगा, वो सौ चिंता रहती है। लेकिन जब कोई ऑर्गेनिक तरीके से काम करता है अपना, तो उसको कोई चिंता नहीं रहती, क्योंकि उस तब उसके पास सिर्फ अपना हार्डवर्क होता है कि मुझे हार्डवर्क करना है तो ही मुझे रिजल्ट मिलेगा। अब आपके केस में क्या है कि आपको वेबसाइट्स के बारे में आपने सीखा, ठीक है। अब आज के टाइम पे यूट्यूब या इंस्टाग्राम पे रील्स या फेसबुक के लिए कुछ बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, है ना।
Yes.
यूट्यूब पे हज़ारों ऐसे वीडियोस मिल जाएंगी आपको, वो मिल जाएंगे कि जिसमें आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप दे रखा होता है कि रील्स कैसे क्रिएट करनी है, क्या करना है, वीडियोस कैसे बनानी है, है ना, वो सब कुछ। मैं आपको Suggest ये करूंगा कि आप सबसे पहले तीनों प्लेटफॉर्म्स यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक में से कोई एक प्लेटफॉर्म चूज़ करो, ठीक है।
Yes.
उस Platform को चूज़ करने के बाद उसको ग्रो करो।
Okay.
डेली उस पर कोई कंटेंट डालो। अब कंटेंट वगैरह क्या डालना होता है वो मेरी क्लास में ही रहता है, क्योंकि पूरा मैं जैसे मैं कोई कोर्स सेल नहीं करता कि आपको मैंने कोई रिकॉर्डेड कोर्स दे दिया है ना, कि बस आप ये देख लो और उसके बाद कर लेना। मैं हाथ पकड़ के स्टेप बाय स्टेप चलवाता हूँ जो भी बच्चे होते हैं, जो भी स्टूडेंट्स ज्वाइन करते हैं उन सबको, कि आपने इस तरीके से करना है। पहले सात दिन उनको पूरा बताया जाता है, सारा फ्रेमवर्क तैयार कराया जाता है उनसे पूछ के, और जो जो चीज़ें हैं सारी वो बताई जाती हैं। उसके बाद उनके लिए एक कंप्लीट roadmap तैयार होता है कि आपने इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चलना है। और जब वो काम करते हैं तो बीच में ऑब्वियसली बात है कि प्रॉब्लम्स भी आएंगी, है ना, और सौ चीज़ें आएंगी कि ये कैसे होगा वो कैसे होगा। अब दो ऑप्शन होते हैं, अकेले हम करते हैं तो हम यूट्यूब या फिर वेबसाइट पे किसी ब्लॉग का सहारा ले सकते हैं, लेकिन जब आपके पास एक मेंटर होता है, कोई बताने वाला होता है, तो वो आपको बहुत क्विकली, बहुत आसानी से आपको उसी वक्त कॉन्सेप्ट को समझा सकता है, उसके बैक एंड में क्यों हुआ, कैसे हुआ वो बता सकता है, है ना। तो वो सारी रहती है। और कंटेंट प्लान कैसे करना है, जैसे क्या होता है मैक्सिमम लोगों के साथ कि प्रोक्रास्टिनेशन की प्रॉब्लम आती है कि यार नहीं यार कुछ बन तो बन तो रहा नहीं, पैसे पूसे तो आ नहीं रहे, मैं कैसे लिखूं, मोटिवेशन नहीं आ पाता वो, है ना। तो आप ब्लॉग स्टार्ट कर देते हो या फिर कोई social media के लिए कुछ स्टार्ट कर देते हो, यूट्यूब वीडियो या फिर इंस्टाग्राम कुछ भी, तो वो हम कंसिस्टेंटली कर नहीं पाते। वो इसलिए नहीं कर पाते सभी क्योंकि उनके पास आइडियाज़ नहीं होते, करना क्या है, आगे क्या बनाना है, अब क्या बनाना है।
नहीं होती।
वो अपनी स्पेसिफिक नीश तो चुन लेते हैं, लेकिन भटक जाते हैं ट्रेंड्स को देखकर कि यार अब तो ये ट्रेंड चल रहा है, अब तो ये ट्रेंड चल रहा है, मैं इसमें कर रहा हूँ, मैं कैसे कर पाऊंगा, है ना। तो वो सारा एक स्ट्रक्चर्ड वे में तैयार मैं करवाता हूँ ये चीज़ कि आपको अगर इसमें रहना है, आपने जैसे फॉर एग्जांपल फाइनेंस की नीश चुन ली, तो उस फाइनेंस में मल्टीपल कितनी सब नीशेज में रहकर ही आपने अपना वही काम करते रहना है और ट्रेंड के साथ अपने काम को इंटीग्रेट कैसे करके वो चीज़ डालनी है, है ना, social media पर। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि पहले आप यूट्यूब, इंस्टा और फेसबुक में से कोई एक चीज़ चुन लो, ठीक है, उस पर वर्क करो, उस पर कम से कम दो महीने तीन महीने काम करो, और जब उस पर ऑडियंस आएगी, देखो अगर सही से काम होता है ना, जो प्रोसेस है उसी तरीके से काम होता है, जो प्रोफाइल्स हैं उनको सही तरीके से ऑप्टिमाइज किया जाता है, तो रिजल्ट्स आते हैं। तीन महीने बहुत सफिशिएंट टाइम है बहुत अच्छा रिजल्ट लाने के लिए। जो प्रोसेस फॉलो सही करता है उसके लिए तीन महीने बहुत सही टाइम है। तो जब वो आपका ग्रो हो जाएगा उसके बाद आप अपनी वेबसाइट शुरू करो, ठीक है। उससे बेनिफिट क्या होगा कि आपके पास ऑर्गेनिक ट्रैफिक के को लाने की वो भी होगी और उसके अलावा आपके पास सोशल ट्रैफिक भी होगा, चाहे वो हज़ार, पाँच सौ, दस, बीस, पचास जितना भी हो, है ना। एक आप मान लो अभी वेबसाइट स्टार्ट कर रहे हो तुरंत अकेली और फिर उसको सर्च कंसोल में सबमिट कर रहे हो, तो आपके पास कोई इंप्रेशन नहीं, कोई विजिटर नहीं। लेकिन वहीं आप अगर आपके पास एक सोशल प्रोफाइल है आपकी और तब आप एक वेबसाइट स्टार्ट कर रहे हो, तो आपके पास इनिशियली ही दस पचास लोग होते हैं जो आपकी वेबसाइट पर आएंगे, उसको देखेंगे।
और जब आपकी वेबसाइट पर विजिटर्स आते हैं तो गूगल उसको ज़्यादा रियल समझता है कि हाँ ये सही बंदा आया है, काम करने के लिए आया है। आपने जो अभी तक चीज़ें सीखी हैं, जो भी करी हैं, उन सबको और ज़्यादा शार्प करो। और अगर आपको मेरे साथ Personal Mentorship Program में जाना है तो आप वो भी चुन सकते हो। उसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप डेली ये बताऊंगा, है ना। पहले सात दिन पूरा बताया जाएगा कि कैसे क्या क्या करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप सब कुछ blogging के बारे में, social media के बारे में, यूट्यूब पे कैसे ग्रो होना है, इंस्टाग्राम पे कैसे होना है, साथ सबको लेकर कैसे अपना एक इकोसिस्टम तैयार करना है कि आप एक प्लेटफॉर्म पर एक प्लेटफॉर्म के लिए कंटेंट तैयार करो और वो सब पे जाए और कंटेंट के आइडियाज़ कभी ख़त्म ना हो। और इस सब के साथ साथ फिर आपकी वेबसाइट कैसे शुरू हो और उसको कैसे ग्रो किया जाए, ये सारी चीज़ें उसमें जाएंगी। कंटेंट प्लान, कंटेंट कैलेंडर बना के मैं आपको दूंगा पूरा, है ना, उसके बेसिस पे। और फिर इसमें क्या होता है कि सेवन डेज की क्लास के बाद आप सीखते हो, आप जो भी उसको आप इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट करते हो, अपना काम करना स्टार्ट कर देते हो। क्योंकि देखो क्लासेस में क्या होता है कि वो चीज़ भी बिल्कुल सही नहीं लगती मुझे कि मान लो किसी ने फोर्टी फाइव डेज का कोर्स बोल दिया कि मैं आपको forty five days live classes दूंगा, लेकिन उसमें भी प्रॉब्लम क्या होती है कि फोर्टी फाइव डेज बंदा लगातार वो पढ़ाता रहता है, बताता रहता है कि ये करना है, ये करना है, ये करना है। स्टूडेंट को टाइम ही नहीं मिलता कि जो वो सीख रहा है उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कर सके। ठीक है, प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी होती है, तभी तो उसके क्वेश्चन आएंगे। जब वो प्रैक्टिकली कुछ करेगा और उसको प्रॉब्लम आएगी तभी तो क्वेश्चन आएगा। अदरवाइज लगातार अगर कोई 45 डेज या फिर 30 डेज या फिर 20 डेज पढ़ाएगा, लाइव क्लासेस भी अगर लेगा, तो उसमें बच्चे को प्रॉब्लम आएगी ही नहीं, क्योंकि उसको प्रैक्टिकल करने का टाइम ही नहीं मिला, है ना। तो सेवन डेज के बाद आपका काम स्टार्ट होता है, आप अपना काम करते हो रेगुलर बेसिस पे, और जो प्रॉब्लम आती है मुझे व्हाट्सएप करते हो, मैं तुरंत उसका सोल्यूशन देता हूँ। महीने में दो से तीन बार उसके बाद हम फिर से कनेक्ट होते हैं, रिव्यू करते हैं कि आपकी वेबसाइट कैसी चल रही है, यूट्यूब कैसा चल रहा है, इंस्टाग्राम कैसा कैसा चल रहा है, और उसको बेहतर कैसे कर सकते हो, है ना, डिज़ाइन में, लुक में, फील में, कंटेंट में, ये सारी चीज़ें रहती हैं। तो अब मोटा मोटा लास्ट में आपको यही कहूँगा कि अभी आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन, खुद से सारी चीज़ें एक बार मैनेज करो, जो आपके ब्लॉग्स हैं, अगर अभी तो शायद आप नहीं दिखा पाओगे, अगर आपको दिखाने हो तो मुझे बता देना या मुझे भेज देना, मैं उनको रिव्यू करके बता दूंगा कि आपको इन पे अपना टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ठीक है। और उसके अलावा अपना कोई एक social media platform start करो, कंसिस्टेंटली उस पर काम करो, तीस से नब्बे दिन काम करो उस पर, और उसके बाद अपनी वेबसाइट स्टार्ट करो और अपना ब्रांड बनाने की कोशिश करो। अगर आप ऐसे ही एक उसमें लगे रहोगे कि मैं कोई एक नीश पे वेबसाइट स्टार्ट कर लेती हूँ, आपको कोई नहीं जानेगा, आपकी कोई सोशल प्रोफाइल नहीं बन पाएगी और ना ही गूगल में एक जो ऑथेंटिसिटी क्रिएट होती है बंदे की कि हाँ से एक नाम डाला और उसके मल्टीपल पूरे पेजेस सारे खुल गए, है ना। जैसे आप अगर अब अभी सतीश कुशवाहा या किसी पवन अग्रवाल या किसी का भी नाम डालो गूगल पे तो उसके सारे पूरा एक आ जाएगा कि फेसबुक पे भी है, ट्विटर पे भी है, इंस्टा पे भी है। तो उस तरीके से जब तक अपना पर्सनल ब्रांड नहीं बनाओगे, अपना पर्सनल एक प्रेजेंस नहीं बनाओगे, Online Presence नहीं बनाओगे, तब तक सक्सेस मिलनी पॉसिबल नहीं है। अदरवाइज उन्हीं सारी चीज़ों में फंस जाओगे कि यार मैं साइट बना लेती हूँ, आगे बेच दूंगी, दस हज़ार बेच दूंगी, वो भी सही नहीं मिलते आजकल, क्योंकि डार्क चीज़ें, अनएथिकल चीज़ें इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं इंटरनेट पे कि सही लोग मिलना मुश्किल है, सेलर भी बायर भी, है ना। तो वो चीज़ें रहती हैं। अगर ऑर्गेनिक तरीके से चलना है तो यही एक वो रोड मैप है आपका कि आप एक चीज़ चुनो, फोकस के साथ उसी पे काम करो, जब वो थोड़ा ग्रो हो जाए तब और दूसरी चीज़ों को साथ साथ लो, क्योंकि जब वो ग्रो हो जाएगा तो वहाँ का ट्रैफिक आप दूसरे अपने सोर्सेज पे डाइवर्ट कर सकते हो। ठीक है, और कोई क्वेश्चन आपका?
ठीक है। नहीं, मैं आपको मेरी वेबसाइट की जो लिंक है मैं भेज दूँगी आपको, आप बता दीजिएगा फिर।
चलिए ठीक है, कोई वैसे कभी कुछ पूछना हो, कोई इशू हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो Instagram पे, है ना, और आपकी वेबसाइट्स मुझे भेज देना, मैं बता दूंगा। और कोई प्रॉब्लम हो, कभी कुछ हो कैसा, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा कभी तो आपको रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। Thank you so much.
Thank you sir.